हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज मधुमालती प्लांट पर कलम करते हैं या Air layering. फ्रेंड्स, जो ये मधुमालती का प्लांट है ये बहुत ही पतली है, आम का पेड़ का नीचे है, तो इसको मैं Air layering करके हटा दूंगी। तो आप लोगों को दिखाती हूँ कैसे करना है। इसके ब्रांच का एक इंच का हिस्सा आप कट कर ले, निशान लगा ले चाकू से। उसके बाद इसको छिलके को आराम से धीरे धीरे से हटाए, क्योंकि इसके जो छिलका होती है ब्रांच के वो बहुत ही नाजुक होती है, पतली, उसको आराम से हटाना है। हटाने के बाद अब इसको पानी से धो ले। पानी से धो देने का कारण यहाँ पे जो हम लोग रूटिंग हार्मोन अगर चिपकाएंगे वो आराम से चिपक जाएंगे। तो यह है दालचीनी का पाउडर, मैं इसको ही थोड़ी सी चिपका देती हूँ। जहाँ पे कट लगाए हैं एक इंच के, ठीक उसके ऊपर में आप लगाए, क्योंकि रूट ऊपर से आते हैं। जो कट लगाते हैं हम लोग, छिलका निकालते हैं, नीचे से नहीं आती है, तो आप ऊपर ही लगाए। जो भी रूटिंग हार्मोन लगाए, एलोवेरा लगाए या रूटिंग हार्मोन पाउडर लगाए। मैं दालचीनी का पाउडर लगाई हूँ। एक रस्सी में बांध दी हूँ और यहाँ मैं मिट्टी से Air layering करूँगी। मेरे पास अभी कोकोपीट नहीं है, कोकोपीट से भी हो सकती है बहुत ही आसानी से और अच्छे से होते हैं। तो एक रस्सी को बांध ले पहले, क्योंकि जब ये Air layering बांधने जाएंगे तो बाद में बांधने से अगर आप खुद अकेला कर रहे हैं तो ये खुल जाती है। तो पहले से रस्सी को एक गीठ लगा ले, उसके बाद ऐसे करके चीरा लगा दे, जो भी प्लास्टिक में आप लिए होंगे मिट्टी या कोकोपीट, कोकोपीट से भी कर सकते हैं। ऐसे करके धीरे से इसको पकड़ के मिट्टी या कोकोपीट जो भी हो उसको ठीक जहाँ पे आप कट लगाए होंगे उसके ऊपर ऊपर कट के, आप जो कट के लगाए होंगे, छीले होंगे, उसके बीचों बीच बांधने से भी होंगे। और इसका जो बंधन है बांधने का, उसको थोड़ा टाइट बांधेंगे। और बांधने का बाद ऊपर का हिस्सा अगर आप खुला रखना चाहे पानी देने के लिए तो रख सकते हैं, नहीं तो आप एक कपड़ा भी बांध सकते हैं। तो मैं खुला रखी हूँ, पानी डाल दी हूँ और कपड़ा भी लगा दे रही हूँ ताकि इसमें पानी डालूँ और इसमें आराम से रूट आ जाए। तो एक सूती का कपड़ा लेके ऐसे लपेट देना है और आप कपड़े पे पानी डालेंगे तो वो पानी सीधे जहाँ पे मिट्टी बांधाया है वहीं पे आएगी, तो इसको जो जड़ है, जड़ निकलने में आसानी होगी। मैं यहाँ पे तीन बांधूंगी क्योंकि ये प्लांट बहुत लंबी है और ये आम का पेड़ का नीचे है, तो इसको हटाना है। मैं तीन कलम बांध के आप लोगों को दिखाऊंगी। ये देखिए, बीस दिन से ज़्यादा से ज़्यादा इक्कीस दिन हुए होंगे इसी में, इसमें इतना अच्छे से रूट आए हैं, आप लोग खुद देख पा रहे होंगे। देखिए कितने मोटे मोटे रूट आए हैं। बीस से इक्कीस दिन हुए हैं, एक महीना भी नहीं हुआ है। बहुत अच्छे से इसमें रूट आ गए हैं। मैं पहली बार मधुमालती का कलम कर रही हूँ, तो मैं देखी हूँ ये बहुत ही जल्दी हो जाती है, इसके रूट आ जाती है। तो तीन कलम मैं तैयार कर ली हूँ। इसको कट करके मैं पॉट या कोई ग्रो बैग में लगा के रखूँगी। उसके बाद मैं मिट्टी में लगाऊंगी या तो बड़े गमले में बाद में शिफ्ट करूँगी।
देखिए तीन प्लांट हो गए हैं। इसको मैं अलग अलग करके आप लोगों को अभी दिखाऊंगी इसके जड़ कैसे आए हैं। और जो सबसे बड़े थे नीचे, सबसे बड़ा मैं ज़्यादा मिट्टी दी थी, उसमें सबसे ज़्यादा रूट आए हैं। और ऊपर वाला मैं थोड़ी थोड़ी मिट्टी दे के छोटे प्लास्टिक से की थी, उसमें कम रूट आए हैं। तो आप लोग अगर कलम करें तो थोड़ी बड़ी प्लास्टिक ले और मिट्टी का परिमाण थोड़ा आप लोग ज़्यादा दे तो इसमें रूट बहुत ही अच्छे से आएंगे। तो आप लोग आराम से ऐसे कलम कर सकते हैं मधुमालती के। ब्रांच, इसके ब्रांच कटिंग करके ऐसे भी कटिंग से भी ये लग सकता है, लेकिन मैं इसको Air layering से की हूँ ताकि ये मर ना जाए। मेरे पास एक ही प्लांट थे तो उसी को मैं काट के निकाली हूँ। तो मैं अभी आप लोगों को खोल के दिखाऊंगी इसके रूट कैसे डेवलप हुए हैं। और ये बीस दिन का रिज़ल्ट है, आप लोग देखिए कितने अच्छे से हुए हैं। सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल गार्डन सॉइल है, इसमें कुछ भी नहीं डाली हूँ मैं, गोबर खाद उद कुछ नहीं, सिर्फ माटी में लगाई हूँ। तो आप लोग कोई भी अगर कलम करे बांधे तो उसको सिर्फ मिट्टी में या कोकोपीट में लगाए। ये जो एक्स्ट्रा निकला हुआ है इसको आप बाद में काट दे। पहले मैं नीचे से काटी थी क्योंकि रूट कट जाते, तो निकाल के मैं अभी काट दी हूँ। और इसमें अच्छे से रूट आए हैं। और जो छोटे में थोड़े थोड़े प्लास्टिक दे के छोटी छोटी बांधी थी उसमें कम रूट आए हैं। तो आप लोग ऐसे आसानी से कर सकते हैं Air layering madhumalti plant के। और मैं हिबिस्कस के भी बहुत सारे कलम की हूँ Air layering, जबा फूल जो होते हैं गुड़हल, उसका मैं लिंक डाल दूँगी इसी वीडियो में, आप लोग देख सकते हैं। हिबिस्कस का भी करना बहुत ही आसान है, Air layering या कलम करके आप एक प्लांट से दूसरा प्लांट बना सकते हैं। तो आपके पास अगर घर में मधुमालती का प्लांट है तो आप ऐसे करके कट करके आप अपने मन चाहे पॉट में लगा सकते हैं या और कहीं लगा सकते हैं ऐसे करके Air layering बना के। तो देखिए जो एक छोटा डब्बा है, मैं अभी फ़िलहाल इसी में लगा के रखूँगी। इसमें होल है नीचे, मैं कुछ पत्ते डाल दी हूँ ताकि इसका पानी आराम से ड्रेन हो जाए। और जो बोरी के ग्रो बैग है उसमें आराम से पानी निकल जाते हैं। तो इस डब्बे में मैं छेद कर दी हूँ और इसको नॉर्मल गार्डन सॉइल, सादा मिट्टी और कुछ नहीं, इसी में लगा के रखूँगी कुछ दिन तक। जब ये थोड़े बड़े हो जाएंगे प्लांट, इसमें से ब्रांचेस निकल निकलने लगेंगे, तब मैं बड़े पॉट में शिफ्ट करूँगी और उसमें खाद डाल के इसको रिपोर्ट करूँगी। तो आप लोग ऐसे करके जब Air layering करें प्लांट को, उसको काटे, जब इसको आप ऐसे रिपोर्ट करें, छोटे छोटे पॉट में ही करना ठीक रहता है पहले, तो उसको आप सिर्फ सादा मिट्टी में रिपोर्ट करें और उसके बाद तीन चार महीना बाद जब प्लांट थोड़े बड़े हो जाए, उसको आप बड़ा गमला दे दे दस इंच बारह इंच का, उसमें आप खाद डाल के उसको आप रिपोर्ट कर सकते हैं। तो मैं तीन प्लांट की हूँ, देखिए मैं पानी डाल दी हूँ, ऐसे झुक रही है प्लांट तो इसमें और थोड़ी सी मिट्टी डाल देनी है। इन्हें तीन चार दिन बिना धूप का जगह में रखें, उसके बाद धूप में रखें।